आप ठहर जाएंगे ना तो चलेगा, पर आपकी सोच नहीं ठहरनी चाहिए, क्योंकि अगर सोच ठहर गई तो ज़िंदगी बिना किसी सोच के गुजर जाएगी। हेलो दोस्तों, मैं garima Sharma और आपको आज मैं बताने वाली हूँ rich dad and poor dad की बुक, जिसमें जिसको लिखा है robertkiyosaki ने। आपको पता है स्कूल हमें क्या सिखाता है, स्कूल में हमें क्या सिखाया जाता है? स्कूल हमें एम्प्लॉय बनना सिखाता है। आपके बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं, आप स्कूल में पढ़े थे तो आपको क्या सिखाया गया? एम्प्लॉय बनना, क्या आप डॉक्टर बनिए, इंजीनियर बनिए, लॉयर बनिए, ये सिखाया गया। तो हमारा एजुकेशन सिस्टम ही ऐसा है, तो हम वही चीज़ बनेंगे ना, क्योंकि जो आप पढ़ते हो वही आप बनते हो।